फ़ोटो आ चुकी है। उससे पहले मैंने जो वीडियो ली थी वो वीडियो भी आ चुकी है। ये सारी चीज़ें भी आपकी Backup हो जाएगी, एक्सपोर्ट कंप्लीट हो जाएगा। तगड़ा ऑप्शन इन्होंने दिया हुआ है टेस्ट रिपोर्ट का, एक्टिव है या फ़ोन नहीं है।
हेलो गाइस, तो जो आज की वीडियो होने वाली है, कैसे हम iPhone से अपना जो डाटा ट्रांसफर करते हैं और उसको बाद में रिकवर कैसे करते हैं। मैंने एक वीडियो बनाई थी जो आपने काफी ज्यादा पसंद करी थी, जिसमें मैंने बताया हुआ था iPhone से आप कैसे आप PC में डाटा ट्रांसफर कर सकते हैं और बिना iMac के, बिना iTunes के, तो उसमें से हम कैसे रिकवर कर सकते हैं, उस चीज की काफी क्वेरीज आई थी। इस वीडियो के साथ आपको सारी क्वेरीज थी वो सारी रिजोल्व हो जाएगी। इस सॉफ्टवेयर का नाम है Tenorshare।
तो आपको सबसे पहले अपने क्रोम पे खोल देना है Tenorshare के सॉफ्टवेयर का लिंक, मैं जो डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। उसके अलावा आप अगर ये वेबसाइट डालेंगे Tenorshare डॉट कॉम, ये आपकी, अ, ये पेज खुल जाएगा। इसके बाद इसमें देखिए क्या-क्या आप कर सकते हैं। एक क्लिक से आप फ़ोटोज़ अपने PC या Mac में आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं, ऐड और डिलीट भी कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट्स हैं, ऑडियो है, वीडियो है, सेलेक्टिव भी डाल सकते हैं। इसके अलावा इस ऐप की वजह से आप जो B G M I, TikTok जो बैन हो चुकी है चीज़ें, जैसे कि फ्री फायर, चैट जी पी टी, वो भी आप इसमें से डाउनलोड कर सकते हैं। इस सॉफ्टवेयर की मदद से आप जो iPhone है उसको पूरा का पूरा Backup कर सकते हैं अपने PC में, और जो भी आपका विंडोज़ है कि जो आपने डाटा ट्रांसफ़र कर लिया है अपने PC में उसको वापस आप रिकवर कर सकते हो अपने iPhone में। लिखा भी हुआ है इसमें कंपेटेबल लेटेस्ट iOS जो अभी फिफ्टीन, 15 लॉन्च हुए हैं, प्रो प्लस, प्रो मैक्स, ठीक है ना, इन सब में भी ये, अ, वर्क करता है। तो हम इसको डाउनलोड कर लेते हैं, इंस्टॉल कर लेंगे। इंस्टॉल हो चुका है, अब हम इसको स्टार्ट पे क्लिक कर देंगे। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से Tenorshare ये पूरा खुल गया है। iCareFone इंस्टॉलेशन सक्सेसफुल करके आपको क्रोम पे भी आ चुका है। अपना जो iPhone है इसको कनेक्ट करने का आ गया। मेरा अभी iPhone पूरा भरा हुआ है, तो इस सॉफ्टवेयर में मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं और कुछ आइटम जो है मैं उसमें से ले लूँगा अपने वापस अपने iPhone में। तो ये कनेक्ट हो चुका है मेरा, पहले से ही ट्रस्ट मैंने दिस computer कर रखा है। और तो चलिए देखते हैं, जैसे कि मैं Backup एंड Restore का आपको ऑप्शन मिल जाता है, आपको उसमें फ़ोटोज़ क्लियर करनी है, कुछ सिमिलर फ़ोटोज़ वो कर सकते हैं, एक्सपोर्ट फ़ोटोज़ कर सकते हैं। और ये देखिए आपको डिवाइस स्टोरेज आपको दिख जाएगा कि जी बचा हुआ है, इसके आपसे आप मैनेज कर सकते हैं। जो PC में फ़ोटोज़ वीडियो पड़ी हुई है वो सारी यहाँ पे दिख जाएगी। इसको Backup करना है तो Backup के रीड्स, Backup एंड Restore में आप आ जाएंगे। करेंगे इसके बाद आ जाएगा कि ये सी iCareFone स्लैश Backup, इस टाइप से ये आपका Backup तैयार कर देगा। इसमें क्या क्या आपका जाएगा, contact, reminder, voice mail, message, notes, bookmark, calendar, photos, voice memos and dot, videos, musics, ये सारी चीज़ें भी आपकी Backup हो जाएगी। तो आप क्या करेंगे, आपको Backup पे क्लिक कर लेना है। Backup करेगा ये, काफ़ी जल्दी कर रहा है यार ये Backup, तो सॉफ्टवेयर काफ़ी ज़्यादा यार अच्छा है ये तो। तो चलिए वेट करके इसको मैं फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ।
देर यू गो, हमारा पूरा जो डाटा है वो पूरा ट्रांसफ़र हो चुका है। अभी हम व्यू Backup लिस्ट कर इसके भी दे सकते हैं, व्यू Backup डाटा, इस पर आप क्लिक करेंगे तो ये आपको दिखा देगा कि क्या-क्या आपका Backup हुआ है। कॉन्टैक्ट्स 9604, काफ़ी कॉन्टैक्ट्स हो रखे हैं, तो वो कॉन्टैक्ट्स हैं, मैसेजेस हैं, ठीक है, कैलेंडर्स में जो जो इन्फॉर्मेशन होगी वो सारी की सारी है, जो रिमाइंडर डाल रखे हैं वो सारे आपको मिल जाते हैं, वीडियोस, फोटोज़, तरीके से आपका जो फ़ोन है वो सारा का सारा Backup ये बना लेगा काफ़ी इजी तरीके से। ये इसका Backup हो चुका है। अगर आप इसको काट भी देंगे, are you sure you want to exit the, okay, ठीक है, बट अब मैं दोबारा इसको अगर खोलता भी हूँ, येस, तो इसको हम ओपन करते हैं तो आपको वो दिख जाएगा जो आपके फ़ोन का Backup है वो आपको कैसे दिखेगा। यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा Backup एंड Restore, ये आपका दिखाने लग गया कि आपका iPhone 11 का आपने, अ, 20 अक्टूबर को बनाया है, 15/18, मतलब कि तीन बज के अट्ठारह मिनट पे। इस Backup को आपको कहीं भी ट्रांसफ़र कर लीजिए। मान लीजिए ये एक मैं फ़ोटो जो है, ये माउस की, अ, मैं, मैंने एक बनाया था कि कैसे उसको रिपेयर कर सकते हैं आप, तो इसको ही मैं अपने computer में एक्सपोर्ट करना चाहूँगा खाली इसको। वैसे तो आप ऑल भी सारी चीज़ें कर सकते हैं, ये देखिए आ, सारी क्लिक करके सब हो जाएगा, बट मैं अनसेलेक्ट करके एक आपको एक पर्टिकुलर एक दिखा देता हूँ। एक्सपोर्ट टू computer पे आप क्लिक करेंगे, कहाँ आपको करना है, मान लो डेस्कटॉप पे करना है हमको, तो डेस्कटॉप पे क्लिक करेंगे और सेलेक्ट कर देंगे और एक्सपोर्ट कंप्लीट हो जाएगा। ओके, ये iCareFone करके इसने अपने आप फोल्डर बना दिया है। इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आएंगे आप, तो फ़ोटोज़ पे जाके ये आपको पूरी वीडियो, अब मान लीजिए मैंने वो डिलीट कर दी है, ठीक है ना, अब मेरे को Restore टू डिवाइस करनी है, तो मैं इसी वीडियो को अपने फ़ोन में डालूंगा।
This is my Zebronics
तो कैसे डालूंगा इसको, मैं Restore टू डिवाइस पे क्लिक करूंगा। एक चीज़ आपको याद रखनी है कि आप जैसे ही डाटा रिकवर कर रहे होंगे तो आपका जो फाइंड माई लोकेशन होता है, फाइंड माई डिवाइस होता है, उसको आपको क्लोज़ करना पड़ेगा, तभी आपका डाटा जो है ट्रांसफ़र होता है। तो मैं क्या करूँगा कि, अ, आई डिवाइस पे अपना जाके फाइंड माई iPhone आपको दिख रहा है, इसको मैं क्या करूँगा, इसको बंद कर दूँगा। फाइंड माई iPhone बंद, क्लोज़ हो चुका है। उसके बाद मैं क्या करूँगा, दोबारा से इसको ओपन करूँगा। फ़ोटोज़ पे जाने के बाद सिर्फ एक वीडियो को मैं एक्सपोर्ट टू, और ये मेरा देखिए कितने आसानी से जो ये फ़ो-, फ़ोटो है वो मेरे डिवाइस में जाने लगी है। ये देखिए ये Restore कंप्लीटेड आ रहा है और अब हम देखते हैं कि क्या वीडियो आ चुकी है। ये देखिए आप सबसे, आ, लेटेस्ट वीडियो, वीडियो जो है ये रही वो। और इसके अलावा मैं आपको एक और चीज़ दिखा देता हूँ। मान लीजिए कोई चीज़ आपने PC में नहीं डाल रखी, लेकिन आपको यहीं से आपको Backup लेना है अपने iPhone में। ये जो वॉच की फ़ोटो है, इस फ़ोटो को मैं जो है एक्स Restore टू डिवाइस करता हूँ। स्पेस ऑन द, मेरे डिवाइस में स्पेस ही नहीं बचा इस। अच्छा, ये सारी चीज़ें हो रखी है ना सेलेक्ट, इसलिए तो इस पर हम कर लेते हैं खाली क्लिक और इसको कर देते हैं Restore टू डिवाइस, और ये Restore होगा। और Restore होने के बाद कहाँ आपके डायरेक्ट आपकी गैलरी में पहुँच जाएगा।
फाइव परसेंट और ये फ़ोटो आपकी कंप्लीट हो चुकी है। और कंप्लीट हो गई है तो इसका मतलब मेरे पास आ गई होगी। अभी मैंने ये देखी, जो वॉच ली थी उसकी भी फ़ोटो आ चुकी है। उससे पहले मैंने जो वीडियो ली थी वो वीडियो भी आ चुकी है। इसी तरीके से आपको जो भी डाटा ट्रांसफ़र करना हो वो आप इजीली कर सकते हैं। और इसके अलावा मैं एक और ऑप्शन दिखाता हूँ जो बहुत तगड़ा ऑप्शन इन्होंने दिया हुआ है, टेस्ट रिपोर्ट का। टेस्ट रिपोर्ट से क्या होगा कि आपका जो फ़ोन है अगर रिफर्बिश्ड है वो इस सॉफ्टवेयर की मदद से आपको पता चल जाएगा। आपको टेस्ट रिपोर्ट पे क्लिक करना है। टेस्ट रिपोर्ट पे क्लिक करने के बाद ये देखिए आपकी पूरी बता देगा डुप्लीकेट है या नहीं है, ये सारी चीज़ें आपको बता देगा कि आपका जो iPhone है उसका मॉडल नंबर क्या है, सेल कहाँ पे हुई है, नॉर्मल नॉर्मल टेस्ट रिजल्ट आपके बता देगा। और इसके अलावा आपने चार्ज कितनी बार आपने किया है, मैंने अपना iPhone 1399 टाइम्स किया है वो भी इसने बता दिया है। आईओएस वर्जन क्या है आपका और बैटरी लाइफ आपकी कितनी है, ठीक है ना, एक्टिव है या फ़ोन नहीं है। और इसमें लिख के आ जाएगा आपका कि congratulation your device has not been disassembled. आपका जो फ़ोन है खुला नहीं है और कभी रिफर्बिश भी नहीं है। जो भी अगर आपका iPhone आप किसी लोकल से भी लेते हैं तो सेकंड हैंड होता है, लेकिन वो आपको बताते हैं कि नया है, तो इस तरीके से इस सॉफ्टवेयर की मदद से आप ईज़िली उसमें पता कर सकते हैं। तो आपको कोई क्वेरी आती है या फिर आपको इस सॉफ्टवेयर की मदद से या फिर कुछ नहीं हो पा रहा है तो feel free to ask, you can ask me in the comments, I will answer. जो भी आपकी क्वेरीज होगी उसको मैं रिजोल्व कर दूंगा। और iPhone 14, 15 जो भी आपका लेटेस्ट iPhone है सब पे वर्क करता है। इसी तरीके से आप टोटल आप अपना Backup ले सकते हैं।